नमस्कार दोस्तों, यह है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो दोस्तों आज हम जो टॉपिक करने वाले हैं कंप्यूटर के टॉप 15 जो Full Form करेंगे जो हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो जल्दी से चैनल को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। तो आज के सेशन में जो टॉप जो 15 अपने जो Full Form है उसी के बारे में हम बात करेंगे। तो ये सेशन टॉप 15 Full Form के बारे में रहेगा, तो जल्दी से जुड़ जाइए। तो चलो स्टार्ट करते हैं टॉप 15 यहाँ पे Full Form के साथ जो कंप्यूटर से रिलेटेड। तो सबसे पहले यहाँ पे Full Form की बात करें, ज़रूर नोट कर लीजिए सभी, आप यहाँ पे नोट कर लेना ये। तो सबसे फर्स्ट नंबर Full Form, तो यहाँ पे यदि पूछे BINAC, यदि एग्जाम में Full Form आ जाती है, देखिए सभी इंपॉर्टेंट रहेगी Full Form BINAC। तो इसकी जो Full Form होती है क्या होती है, ध्यान रखें दोस्तों, बाइनरी। ध्यान रखना है बाइनरी। यहाँ पे जो भी लिख रहा हूँ वो आप भी नोट कर ले, binary automatic computer. Binary automatic computer किसकी Full Form है, BINAC। Top 15 बोला है, ज़्यादा भी हो सकती है, आप आराम से नोट करते रहिए। सेकंड नंबर एग्जाम में कई बार पूछा गया CAD। CAD का मतलब है यहाँ पे कंप्यूटर, CAD का मतलब होता है computer aided design. Computer aided design जो है किसकी Full Form हो गई, CAD की। CAD की Full Form बहुत शानदार, ये भी एग्जाम में कई बार पूछी गई। EDVAC, इसमें आपको 2-3 Full Form ध्यान रखनी पड़ेगी। EDVAC की Full Form ध्यान रखें, इसकी Full Form जो होती है वो होती है इलेक्ट्रॉनिक। क्या होती है, इलेक्ट्रॉनिक। इलेक्ट्रॉनिक है ना कि इलेक्ट्रॉनिकल है, ये ध्यान रखें। Discrete, electronic discrete variable, variable. फिर यहाँ पे ध्यान रखना है ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिक होगा, क्या होगा, ऑटोमेटिक कंप्यूटर। C का मतलब यहाँ पे क्या है, कंप्यूटर है। ओके, फिर यहाँ पे बात करें फोर्थ नंबर, फोर्थ नंबर क्या है, INIAC। ठीक है, जो ये पहला एक इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर, तो कंप्यूटर जो था वो कौन सा था, आयनिक था। और उसकी Full Form की बात करें तो वो है यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक, इसमें भी क्या होगा, इलेक्ट्रॉनिक। ओके, फिर यहाँ पे ध्यान रखना है न्यूमेरिकल, इलेक्ट्रॉनिक न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल। फिर आता है यहाँ पे इंटीग्रेटेड, इंटीग्रेटर, इंटीग्रेटर एंड क्या होगा, कंप्यूटर। इसमें भी क्या हो जाएगा, कंप्यूटर हो जाएगा। ओके, वेरी इंपॉर्टेंट है। अभी तक हमने जो 4 Full Form की है सभी एग्जाम में पूछी गई है। यदि आपको पूछे 5 नंबर, ये भी Full Form कई बार आ चुकी है, बायोस।
BIOS की Full Form, बायोस की Full Form क्या होगा? बेसिक, ध्यान रखें बेसिक। आई का मतलब होता है इनपुट, जो भी डिवाइसेस होते हैं कंप्यूटर जब स्टार्टिंग जो प्रोसेस होती है तो उसमें क्या होता है, कंप्यूटर चेक करता है। किसको चेक करता है? बायोस। बायोस किस में होता है? रोम में होता है। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। बेसिक इनपुट आउटपुट, फिर यहाँ पे ध्यान रखना है सिस्टम। ये यहाँ पे किसकी हो गई? बायोस की Full Form हो गई। ओके, नेक्स्ट बात करें बायोस की तरह ही आपको एक और Full Form ध्यान रखनी है जो आपको अलग से बता रहा हूँ। यहाँ पे टॉप 15 तो करेंगे ही। पोस्ट की ध्यान रखना, पोस्ट की Full Form क्या होती है? पावर, पावर, फिर ओ का मतलब हो गया ऑन, फिर आता है यहाँ पे सेल्फ, और फिर होता है test. Power on self test, ये किसकी Full Form हो गई? पोस्ट की। ओके, चलें अभी तक हमने 5 Full Form किए हैं, तो देखिए 5 Full Form नोट कर लीजिए जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलो अब चलते हैं हम आगे 6 नंबर की ओर। यहाँ पे 6 नंबर जो Full Form है कौन सी है देखें। 6 नंबर Full Form देखेंगे हम, जो आपको कौन सा पूछा देखें। तो अभी तक हमने 5 Full Form कर लिए हैं। 6 नंबर जो एग्जाम में कई बार पूछी गई है, 6 नंबर Full Form देखिए जो है अपना LCD के बारे में। किसके बारे में? LCD। LCD की Full Form जो होती है वो होती है लिक्विड। क्या होती है? लिक्विड। सी का मतलब होता है crystal display, liquid crystal display. इसी तरीके से आप LED की भी ध्यान रखें, LED की भी ध्यान रखें। टॉप 15 हो जाएगी दोस्तों, नंबर तो मैं जैसे लगा रहा हूँ, लेकिन LED की ध्यान रखें। LED की Full Form क्या हो जाएगी? लाइट इमिटिंग, लाइट इमिटिंग, और डी का मतलब क्या हो जाएगा? डायोड। ये भी Full Form ध्यान रखनी है कि LCD और LED। तो यहाँ पे एक दो Full Form यहाँ पे एक्स्ट्रा हो गई ना अपना। चलो 7 नंबर की बात करें कि भाई PDF की Full Form, PDF एक फाइल एक्सटेंशन है, डॉक्यूमेंट है, पोर्टेबल है, तो इसकी Full Form क्या हो गई? पोर्टेबल। क्या हो जाएगी यहाँ पे? पोर्टेबल। पोर्टेबल कौन सा? डॉक्यूमेंट, इसलिए डी का मतलब क्या हो गया? डॉक्यूमेंट हो गया, और एफ का मतलब क्या हो गया? फाइल। पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट, ये ध्यान रखें, ना कि फाइल होगा, ये ध्यान रखें, ये एक पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट होगा, यहाँ पे फाइल नहीं होगा दोस्तों, ध्यान रखना। ओके, कई बार आप जल्दबाजी में क्या कर देते हो, फाइल आंसर राइट करके आ जाते हो, तो पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट होता है। फिर बात करें 8 नंबर RAID, बताइए इसकी Full Form ध्यान रखनी है। अब ये क्या होता है? RAID जो होता है redundant array of independent disk, तो ध्यान रखें यहाँ पे रिडंडेंट ओके, फिर ए का मतलब क्या हो गया, एरे ऑफ, बीच में ऑफ आएगा। फिर इंडिपेंडेंट डिस्क, इंडिपेंडेंट, डिपेंडेंट क्या हो जाएगा, डिस्क। ये किसकी Full Form हो गई, रेड की Full Form हो चुकी है। 9th number full form की बात करें, साटा। क्या लिखा मैंने, साटा। अब ये साटा जो होता है, ये साटा जो है क्या एक केबल का नाम है। तो यहाँ पे इसकी जो Full Form होगी वो होगी यहाँ पे सीरियल। क्या ध्यान रखना है, सीरियल, सीरियल एडवांस। क्या ध्यान रखें, सीरियल एडवांस्ड। टी का मतलब क्या हो जाएगा, टेक्नोलॉजी, सीरियल एडवांस्ड टेक्नोलॉजी। और ए का मतलब हो जाएगा अटैचमेंट। ध्यान रखें attachment, very important. Serial advance technology attachment किसकी Full Form है, साटा की। टॉप 15 है, सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जरूर चैनल को लाइक शेयर जरूर करें दोस्तों। चलो फिर यहाँ पे चलते हैं 10 नंबर। 10 नंबर की बात करें, SSD। SSD एक स्टोरेज डिवाइस हो गई। इसी तरीके से SSD के बाद हम एक और देख सकते हैं, HDD भी देख सकते हैं। तो SSD की Full Form क्या होगी, पहले तो ये ध्यान रखें। तो इसकी Full Form होगी सॉलिड। क्या होगी, सॉलिड स्टेट ड्राइव। ये कौन सी है, सॉलिड स्टेट ड्राइव। किसकी Full Form हो गई यहाँ पे, SSD की। यदि हार्ड डिस्क की पूछे, मतलब ये एक हार्ड डिस्क भी स्टोरेज है, तो इसकी Full Form क्या हो गई, हार्ड, डी का मतलब हो गया डिस्क और डी का मतलब हो गया ड्राइव। हार्ड डिस्क ड्राइव किसकी Full Form है, HDD की। ओके, SSD समझ में आया। चलो अभी यहाँ पे चलते हैं आगे। SSD के जस्ट बाद में यहाँ पे नेक्स्ट स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से। चलो 11 नंबर, 11 नंबर की बात करते हैं। 11 नंबर अपने Full Form जो है अपने VGA से रिलेटेड, कि VGA की Full Form क्या होगी। VGA की Full Form ध्यान रखें, वीडियो क्या होगा यहाँ पे, वीडियो। जी का मतलब क्या होगा, ग्राफिक्स, वीडियो ग्राफिक्स। और ए का मतलब क्या होगा, एरे, वीडियो ग्राफिक्स एरे। किसकी Full Form, VGA की। एग्जाम में पूछ लेता है API की, ये भी आ जाती है। इसी में से जो मैं करवा रहा हूँ इसी में से बार बार रिपीटेड होती है हर एग्जाम में। API के मतलब होता है एप्लीकेशन, ए का मतलब हो गया एप्लीकेशन, क्या होगा, एप्लीकेशन प्रोग्राम, एप्लीकेशन प्रोग्राम। और आई का मतलब क्या हो गया, इंटरफेस।
Okay, application program interface किसकी Full Form? API की। ए से रिलेटेड ही एक और करते हैं जिसका नाम ध्यान रखना ARP। ARP क्या होता है? एक प्रोटोकॉल होता है। क्या होता है ये? प्रोटोकॉल। ओके, यदि इसकी Full Form पूछ लेता है तो ध्यान रखें एड्रेस, Full Form क्या हो गई? Address resolution protocol. Address resolution protocol किसकी Full Form है भाई? ARP की। ओके, 14 नंबर की बात करें अस्काई। अस्काई जो होता है एक कोड होता है, जो अस्काई कितने नंबर डिजिट का होता है ये ध्यान रखें, कितने बिट का होता है, या तो 7 बिट या फिर 8 बिट। तो अस्काई कोड के बारे में ये ध्यान रखना है। यदि Full Form पूछ लेता है इसकी तो अमेरिका, क्या ध्यान रखना है? अमेरिकन, यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट है, American standard code, standard code. F का मतलब क्या ध्यान रखना है यहाँ पे 4, और फिर आता है इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन मेसन, और आई का मतलब होता है इंटरचेंज। क्या होता है? इंटरचेंज। तो यहाँ पे क्या पता चला, अस्काई कोड कितना होता है, 7 बिट या 8 बिट, और American standard code for information interchange किसकी Full Form हो गई ये? अस्काई की। ओके, चलें आगे, चलो आगे चलते हैं और एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आगे नेक्स्ट करते हैं। अभी तक हमने 14 Full Form कर ली है और ये सभी एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। ओके, चलें आगे, चलो आगे चलते हैं। आगे यहाँ पे देखिए जल्दी से, अब यहाँ पे 15 नंबर AVI। AVI क्या होता है यहाँ पे? ऑडियो, यहाँ पे ध्यान रखें ऑडियो वीडियो, क्या Full Form है? Audio video. आई का मतलब हो जाएगा इंटरवेल, क्या होगा? इंटरलीव, इंटरलीव किसकी Full Form? AVI की। 16 नंबर बात करें CSS। CSS क्या होता है? एक लैंग्वेज है ये, तो पहली बात तो ये ध्यान रखनी है। ओके, और यहाँ पे इसकी Full Form जो क्या हो जाएगी? Cascading style sheet, style sheet किसकी Full Form हो गई? सीट्स। ये ध्यान रखना है CSS की Full Form. 17 नंबर की बात करें CDK, CDMA, पहले जो अपने सिम वगैरह जो होती थी CDMA की आती थी, तो इसकी Full Form जो होती है code division, okay, code division multiple. क्या आंसर होगा इसका? Full Form क्या होगा? Multiple access, code division multiple access, CDMA की Full Form. फिर बात करें 80 नंबर CRT, ये क्या होता है? मॉनिटर होता है CRT। वैसे मॉनिटर की बात करें और आगे आ जाएगा, हम भी देखते रहेंगे। चलो अभी देख लेते हैं। अभी जस्ट हमने मॉनिटर के अंदर देखा था, जैसे LED वगैरह है, अभी Full Form हमने की थी, LCD की की थी, तो इन दोनों की भी ध्यान रखना है, ये भी मॉनिटर से संबंधित है। तो CRT एक क्या होता है? Cathode ray tube, cathode ray और ट्यूब। CRT की full form cathode ray tube, okay, यहाँ पे ये आएगा। ओके, चलो 19 नंबर की बात करें, CISC, बताइए Full Form. इसकी Full Form होगी कॉम्प्लेक्स। क्या होगी? कॉम्प्लेक्स। कॉम्प्लेक्स, आई का मतलब है इंस्ट्रक्शन, कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट, यहाँ पे कंप्यूटर होगा, complex instruction set computer, okay, computers. तो CISC की Full Form. चलो स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से, फिर चलते हैं आगे। देखो आगे चलते हैं, फिर बताइए जल्दी से। फिर देखो अब यहाँ पे 20 नंबर की बात करें दोस्तों, 20 नंबर Full Form जो है यहाँ पे DPI। DPI की Full Form, DPI जो होता है किसमें होता है? ये प्रिंटर की क्वालिटी ध्यान रखें, प्रिंटर की क्वालिटी किसमें कैलकुलेट की जाती है, तो वो होती है DPI। तो full form dot per inch, dot per inch, dots per inch, okay. यदि पूछ ले Full Form DML, ये किस में होता है? डेटाबेस में। किस में होता है? डेटाबेस में। तो यहाँ पे इसकी Full Form क्या हो जाएगी? डेटा, D का मतलब क्या है? Data, manipulation, manipulation language, data manipulation language, okay. 22 की बात करें, EDI, EDI यदि पूछ लेता है, EDI का मतलब होता है फंड ट्रांसफ़र के लिए, ये किसके लिए हो गया? फंड के लिए, एक पेमेंट मेथड हो गया। तो इलेक्ट्रॉनिक क्या होता है इसकी full form? Electronic, okay. D का मतलब क्या हो गया? Data, electronic data Electronic data interchange किसकी Full Form हो गई? EDI की। फिर यहाँ पे बात करें 23 FTP के बारे में। FTP क्या होता है? एक प्रोटोकॉल होता है दोस्तों। क्या होता है? प्रोटोकॉल। Full Form की बात करें तो F का मतलब हो गया फाइल, T का मतलब हो गया यहाँ पे transfer, file transfer protocol. Okay, तो ये किसकी Full Form हो गई? FTP की, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। ओके, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए फिर आगे चलते हैं। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए फिर आगे चलते हैं। तो देखिए आगे नेक्स्ट 24 की बात करें, आपको क्या पूछा है? देखिए INIAC, INIAC electronic numerical integrated and calculator. Okay, इसकी Full Form क्या होगी? ई का मतलब है यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक, फिर आता है एन का मतलब न्यूमेरिकल, फिर आई का मतलब होगा इंटीग्रेटर, इंटीग्रेटर, एंड क्या हो जाएगा? Calculator, calculator. Okay, इसी तरीके से यदि पूछ ले full form IDSAC, okay, तो इसमें क्या होगा? इलेक्ट्रॉनिक तो हो गई, इलेक्ट्रॉनिक तो हो गई, लेकिन इस डी का मतलब होता है डिले और एस का मतलब हो गया यहाँ पे स्टोरेज, और फिर यहाँ पे ऑटोमेटिक कंप्यूटर नहीं होगा, इसमें क्या हो जाएगा? Automatic calculator, calculator. Okay, यहाँ पे दोनों में ये ध्यान रखना है। फिर यहाँ पे नेक्स्ट बात करें 26 के EDVAC, इसका मतलब वही सेम इलेक्ट्रॉनिक, डी का मतलब डिस्क्रीट, ओके, फिर आता है वी का मतलब variable, variable, automatic computer, automatic, automatic computer. Okay, चलो फिर चलते हैं यहाँ पे 27 में। 27 यदि Full Form है अपनी फैट से रिलेटेड। फैट क्या होता है? एक ये फाइल सिस्टम होता है, तो ये फैट जो है फाइंड एलोकेशन, क्या होगा? File allocation table, file allocation table. Okay, यदि पूछ ले आपको FPS, FPS की Full Form होती है फ्रेम। क्या होता है इसमें? Frames per second, per second. Okay, तो ये किसकी Full Form हो गई? FPS की। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लें, फिर हम आगे चलते हैं। जल्दी से यहाँ पे 28 तक अभी हमने की है, फिर हम 29 से स्टार्ट करते हैं। चलो 29 Full Form क्या पूछा है देखिए, 29 है फ्लॉप्स। क्या बताया मैंने? फ्लॉप्स। फ्लॉप्स की Full Form क्या होती है दोस्तों? फ्लॉप्स की होगी, F का मतलब है फ्लोटिंग, क्या होगा? OLATING, floating point. फिर आता है ऑपरेशंस पर सेकेंड, क्या होगा? Operations per second. Okay, exam में आता है। 30 नंबर भी देखें, गीगो, गीगो की भी बहुत बार पूछा गया है, बहुत बार आ जाता है रिपीटेड। तो गार्बेज इन, यहाँ पे ध्यान रखें, garbage in garbage out, garbage in और गार्बेज आउट, ये किसकी हो गई यहाँ पे? गीगो की Full Form हो गई। एग्जाम में पूछी गई Full Form जो GPRS के बारे में, ये भी कई बार पूछी गई है हर एग्जाम में। जनरल, जी का मतलब है जनरल, जनरल पैकेट, पॉकेट नहीं होगा यहाँ, पैकेट होगा। आर का मतलब होगा radio, general packet radio service, general packet radio service किसके Full Form? GPRS की। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है GPRS। फिर यहाँ पे 32 की बात करें, GUI और एक होता है CUI, दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम के पार्ट है ये दोनों। और यहाँ पे Full Form इसकी ध्यान रखना, ग्राफिकल, क्या Full Form होगी? ग्राफिकल। You का मतलब हो गया यूजर, आई का मतलब हो गया इंटरफेस, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। और सी का मतलब क्या हो गया यहाँ पे? करेक्टर, क्या हो जाएगा? करेक्टर यूजर इंटरफेस। ये किसकी Full Form है? CUI की। ओके, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे करते हैं। तो देखिए चलें आगे, चलो नेक्स्ट चलते हैं। तो अभी तक अपने 32 हो चुकी है। 33 की बात करें, 33 इंपॉर्टेंट Full Form GBPS, कई बार गलत कर देते हो। यहाँ पे ऑप्शन कैसा है वो देखें, गीगा बाइट्स का है या फिर गीगा बिट्स का है। ओके, फिर यहाँ पे ध्यान रखना पर सेकंड, जैसा ऑप्शन उसी के हिसाब से आंसर देना है। फिर हम एक केबल की बात करें, HDMI, ये भी एक क्या होती है, एक केबल होती है। क्या होती है? केबल, अच्छी क्वालिटी के लिए। HDMI की तरह VGA, ये भी एक केबल होता है। USB, ये भी एक केबल है। तो ये सभी ध्यान रखना है। तो यहाँ HDMI की यदि हम बात करें, HDMI की Full Form तो वो होगी हाई, क्या होगा? High definition, high definition, high definition multimedia, multimedia. High का मतलब हो गया interface, high definition multimedia interface. यदि VGA की पूछे, video graphics array, video graphics array, ये किसकी Full Form हो गई यहाँ पे? VGA की। USB की पूछ ले तो यहाँ पे ध्यान रखना यूनिवर्सल, S का मतलब क्या हो गया? सीरियल। बस हर एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों, तो ये ध्यान रखें, सारी इंपॉर्टेंट है ये सभी जो Full Form मैंने अभी लिखी है सभी ये इम्पोर्टेंट है, सभी एग्जाम के लिए ये सभी Full Form इंपॉर्टेंट। 35 की बात करें, देखिए 35, 35 HTTPS, HTTPS, HTTP तक तो पता है। तो ये होता क्या है? ये एक प्रोटोकॉल है। क्या होता है? प्रोटोकॉल। Full Form पूछ ले तो आराम से ध्यान रखना। यहाँ पे इसकी Full Form जो होगी हाइपर टेक्स्ट। क्या Full Form है? Hyper text transfer protocol, hyper text transfer protocol, protocol. और S का मतलब क्या हो गया? सिक्योर। इसमें वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट यही था, सिक्योर होता है, सिस्टम नहीं होता है। ओके, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे चलते हैं। चलो आगे नेक्स्ट बात करें यहाँ पे 36 नंबर IMAP, ये भी एग्जाम में पूछा गया है। ये भी एक प्रोटोकॉल है जो किस में आता है? मैसेज में आता है, तो इसलिए इसका ध्यान रखें। Internet message, internet message, okay. फिर ए का मतलब होता है एक्सेस, और फिर यहाँ पे आता है protocol, internet message access protocol. इसी तरीके से एक और प्रोटोकॉल की बात करें जो एग्जाम में पूछा गया, MIME, ये भी बहुत बार पूछा गया। मल्टीपर्पज, ध्यान रखें इसकी Full Form क्या होगी? मल्टीपर्पज होगा, multipurpose. Okay, internet, internet mail extension, ध्यान रखें इसमें क्या होगा? मेल एक्सटेंशन होगा, एक्सटेंशंस। ओके, फिर यहाँ पे बात करें 38 जिसमें MICR, MICR का ध्यान रखें तो इसी तरीके से OCR भी ध्यान रखें, OMR भी ध्यान रखें और BCR भी आपको ध्यान रखना है। ये सभी जो होते हैं क्या होता है, एक स्कैनर है और स्कैनर जो होता है कौन सा डिवाइस होता है, इनपुट डिवाइस होता है। कौन सा डिवाइस होता है, इनपुट डिवाइस या इनपुट यूनिट। तो अब बात करें MICR full form की, तो वो होती है यहाँ पे मैग्नेटिक, क्या होता है, magnetic ink character reader, magnetic ink character reader, character R का मतलब क्या हो गया, रीडर या रिकोनाइजेशन भी कह सकते हैं। OCR में वही ऑप्टिकल ध्यान रखना है, M का मतलब ध्यान रखना है मार्क हो गया, फिर R का मतलब क्या हो गया, रीडर हो गया। OMR की बात करें तो इसकी Full Form क्या हो गई, ऑप्टिकल हो गया, M का मतलब क्या हो गया, मार्क हो गया, R का मतलब क्या हो गया यहाँ पे, रीडर हो गया। सॉरी दोस्तों यहाँ पे M mark हटाना, ये हाँ मार्क हटाना, इसमें होगा character, optical character reader, okay optical character. BCR की बात करें, बार कोड क्या हो जाएगा इसमें, bar code reader, bar code reader. Okay, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आगे चलते हैं। अब थोड़ी बहुत बची है, जल्दी से ये Full Form कंप्लीट करते हैं। आज की क्लास वेरी इंपॉर्टेंट सभी एग्जाम के लिए। ओके चलो नेक्स्ट बात करें 39। जल्दी जल्दी देखिए इसको, क्योंकि 50 Full Form करनी है और एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, टाइम ख़राब नहीं करना है, जितना जल्दी हो सके उसको रीड करें। देखिए हर एग्जाम में पूछी जाती है MPEG, तो इसलिए सभी याद रखें। MPEG motion, क्या Full Form होगा, motion picture expert group, motion picture experts group. Okay, इसकी Full Form ये ध्यान रखनी, एग्जाम में आती है। 40 नंबर की बात करें NTFS, ये भी बहुत बार पूछी गई। न्यू टेक्नोलॉजी, ये एक फाइल का सिस्टम होता है, new technology file system, new technology file system. Okay, फिर यहाँ पे 41 की बात करें, जैसे OMR अभी हमने कर ली थी, तो OMR लिख लीजिए एक बार, optical mark reader, okay scanner है तो इसलिए ध्यान रखें मार्क रीडर। यदि एग्जाम में पूछ लेता है 42 ध्यान रखें PNG, PNG का मतलब क्या है, portable network, portable network graphics. Okay, तो यहाँ पे इतना ध्यान रखना है, portable network graphics PNG। Next screenshot ले लीजिए जल्दी से, फिर हम चलते हैं नेक्स्ट आगे। नेक्स्ट जो है 44 की बात करें, अभी तक अभी हमने सॉरी 42 हो गई, चलो नंबर चेंज कर दीजिए, 43। 43 की बात करें वाईफाई, किसकी Full Form, ये भी कई बार एग्जाम पूछा गया है। वाईफाई, वाईफाई की Full Form होती है वायरलेस। क्या होती है? वायरलेस फिडिलिटी, फिडिलिटी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। 44 की बात करें DSL, ये जो होता है एक इंटरनेट कनेक्शन होता है। DSL क्या होता है? एक इंटरनेट कनेक्शन है। पहली बात तो ये ध्यान रखना है, इंटरनेट कनेक्शन कौन सा होता है? एक DSL internet connection. तो इसकी Full Form की बात करें तो digital subscriber line. कई बार।